एक वीडियो यमन से आया है और एक वीडियो अमेरिका के सीक्रेट एर बेस से आया है दोनों तरफ आग लगी हुई है दोनों तरफ मौत बरसाने का सामान एकठा हो चुका है इन दोनों में पहले यमन से आये हूथी वे द्रोहियों के वीडियो को देख लीजे वो इस फायर पाबर से अमेरिका और एस्रेल दोनों को डराना चाहता है लेकिन इस स्वक्त पूरे पश्यमेशया में अमेरिका और इस्रेल का फूपस इरान बन चुका है बाइडन की सेंटर कमांड एक्टिव हो चुकी है सीर्क्रेट एयर बेस से लगातार राग में उडान भरी जा रही है ये बात साफ है कि इराग और सीरिया के बाद अब अमेरिका का टार्गेट नमबर तीन इरान है लेकिन इरान पर अटैक कब होगा? कैसे होगा? हमला कितना खतरनाक होगा? इसका सिर्फ अंदासा लगाया जा रहा है ये राग में टेक आफ करने वाला विमान अमेरिका का सबसे खतरनाक लॉंग रेंज वाला बम वर्शक है नाम है बीवन बॉमर सीरिया और एराक पर बमबारी के लिए कितने बॉमर, कितने फाइटर जेट शामिल होए ये अभी तक नहीं बताया गया है लेकिन मिशन खत्प होने के बाद ये बात जाहिर कर दी गई कि अमेरिका ने सीरिया और एराक के अंदर 85 टार्गेट पर हमला किया लेकिन इनके उड़ान लगातार जारी है और यही इस वक्त इरान का सबसे बड़ा डर है कि अगर बीवन पॉमर का रुख तेरान की तरफ कर दिया गया तो क्या होगा? इराक में गुसा कैसे उबल रहा है? उसकी तस्वीरें अमेरिका को परिशान जरूर करेंगी बगदाद में उन लोगों के जनाजे के साथ प्रदर्शन हुआ जो अमेरिका की एर स्ट्राइट में मारी गए है इराक का दावा है कि कताय बेजबुला या हश्ट अल शाबी से जोड़े 16 लड़ाके अमेरिका की बंबारी में मारी गए है लोगों की हाथों में इनकी तस्वीरें और अमेरिका को मोथोड जवाब देने की मान की जा रही है सबसे बड़ी दिमांड ये है कि अमेरिका की फौश पूरी तरह इराक से बाहर चली जाए हज्द, अल, शाबी और कतायब हिजबल्ला इराक के वो मिलीशिया गुट है जिन्होंने आइसिस को मार कर खदेर्ने में बड़ी भूमी का अदा की ती यही वज़े है कि तब एरान ने भी इनकी पूरी मदद की थी इरान और अमेरिका के बीच अचानक से युद्ध वाला माहौल बन चुका है घाजा में हमास और इस्रेल के युद्ध के बाद अब पहले फोकस यमन पर केंडिट हुआ और अब इराक पर अमेरिका के बंबारी के बाद इरान को टार्गेट करने की मांग की जा रही है क्योंकि इराक और सीरिया में जो मिलीशिया इस वक्त अमेरिका के दुश्मन बन चुके हैं उनको इरान से ही पूरी मदद मिलती है ये बात तो खुद एरान भी पूरी तरह खारिज नहीं करता इराक और सीरिया पर B1 बॉमर से तबाही मचा कर अमेरिका ने एरान को बहुत बड़ा मैसिद दिया अमेरिका अब एरान को बताना चाहता है कि वो इसी तरह तेरान पर, शिराज पर, सिस्तान, किर्बान पर और इस वहान पर बंबारी कर सकता है और उन्हें मिट्टी में मिला सकता है ऐसा अमेरिका एराक में सर्दाम के खिलाफ कर चुका है लीबिया में गदाफी के खिलाफ कर चुका है अमेरिका चाहता तो ये बंबारी F-16 और F-15 जैसे विमानों से की जा सकती थी लेकिन अमेरिका ने B-1 सुपर वामर का इस्तेमाल किया यानि अमेरिका ने बता दिया कि वो चाहे तो अपने काउंटर स्ट्राइक का दर्जा 10 गुना बढ़ा सकता है और ऐसा वो B-1 जैसे बंबार के जरीए बहुत आराम से कर सकता है अमेरिका के पास 60 से जादा B-1 बंबार है ये 34,000 किलोग पेलूग के साथ 24 क्रूज मिसाइल लेकर उड़ सकता है रफता 1,500 किलोमेटर प्रतिगंटा B-1 बंबर अमेरिका का सबसे भरोसे मंद और उसकी बंबर्स वाली फ्रीट का वर्ट होर्स कहा जा सकता है जो सबसे तेज ओड़ कर दुनिया की किसी ही लोकेशन पर पहुँच सकता है ये ऐसा काला देते है जो अकेले दम पर कई मोर्चों पर इरान की ताकत को एक जटके में ख़त्व कर सकता है अमेरिका की बंबर वाली ताकत भी आपको दिखाते हैं क्योंकि इरान के खिलाफ तनाव का लेबर अब बाइडल की नाग से उपर जा रहा है ऐसे में सवाल है कि क्या वक्त आ गया है कि अमेरिका अपने सबसे खतरनाग बॉमर्स को सबसे बड़े मेशन के लिए तैनाद करने पर मजबूर हो जाएगा भीवन से बंबारी करके अमेरिका ने दिखा दिया है कि वो ऐसा करने से हिच केगा नहीं सवाल है कि क्या अमेरिका वाकई नया युद्ध करने के लिए तयार है क्या वक्त आ गया है कि अमेरिका ने जो गलती योकरेन को लेकर की है उसे इरान के साथ नहीं दोर आएगा यानि वो खुलम खुला जंग करेगा अमेरिका के कौन-कौन से बॉमर किसी भी वक्त किसी भी डेपलामेंट के लिए तैयार है ये भी देख लीजे B-52 को देखिए अमेरिका का सबसे पुराना लेकिन सबसे खदरनाक बॉमर जब ये रनवे पर चलता है तो और ज्यादा विद्भनसक नज़र आता है अमेरिका की पास इरान को डराने के लिए बहुत कुछ है अमेरिका का B-52 बॉमर 32,000 किलो के बंब लेकर उड़ता है ये एक न्यूक्लियर बॉमर है आठ इंजिन की पावर से उड़ने वाला B-52 दोनिया का सबसे पुराना और सबसे खतरनाथ बॉमर माना जाता है 60 के दर्शक में अमेरिकी एरफोर्स का हिस्सा बनने के बाद इसे लगाता, आधुनिक बनाया गया और यही वज़य है कि 7 साल बाद आज भी ये उडान भर रहा है B-2 को देखिए अमेरिका का स्टेर यानी रैडार की पकड़ में ना आने वाला बॉमर और P-1 को तो आपने देखी लिया है अमेरिका के सुपर्सोनिक बॉमर को कुछी घंटों के नोटिस पर दोनिया में कहीं भी मिशन के लिए भेजा जा सकता है अमेरिका और इरान के बीच तनाव इस लेवल पर पहुँच चुका है कि डर है कि एक नया खाड़ी युद बहुत जल्दी शुरू हो सकता है इसलिए सवाल है क्या इराक और अमेरिका के बाद अब इरान और अमेरिका की जंग होगी और हुई तो इसका दायरा कहां तक पहलेगा अमेरिका और इरान का युद क्या वर्ल वार में तब्दील हो सकता है यही सबसे बड़ा सवाल और डर भी है इनी सब बातों से इस सुवक्त खाड़ी देशों में तनाओ बहुत ज़ादा है यमन से हूथी विद्रोहियों के नए वीडियो से तनाओ के लेवल को समझा जा सकता है हूथी मिलीशिया ने अपनी ट्रेनिंग दिखाई है यह वीडियो उसमें अमेरिका और इस्रेल के लिए बनाया है हूथी ने रॉकेट फायर करके दिखाए है हूथी ने अपने ड्रोन ओडा कर दिखाए है हूथी विद्रोहियों ने दिखाया है क्योंकि बं कितने सठीक तरीके से निशाने पर गिरते हैं जगे जगे टार्गेट पर इस्रेल का छंडा बताता है कि हूथी मिलीशिया के टार्गेट पर इस्रेल सबसे बड़े दुश्मन की तरह है हूथी विद्रोहियों के टैंक T-72 भी इस युद्ध भ्यास में शामिल है उसकी स्पेशल पोर्स भी किसी मिलिटरी पोस्ट पर हमला करके दिखा रही है जो डमी टार्गेट है वहाँ अमेरिका और इस्रेल के ठंडे लगेगे यमर इस वक्त अमेरिका और ब्रित दोनों के टार्गेट पर है लाल सागर में अमेरिका और ब्रितन के कारगो जहाजों पर मिसाइल हमले हो रहे है और यही वज़य है कि ब्रितन की वाइब सेना अपने खतरनाग फाइटर जेट दोनों को बम से लैस कर रही है इस जहाज को हूथी वे दोहियों का टार्गेट खत्म करने के लिए तैयार किया जा चुका है यह लेजर गाइड़ बम है ऐसे ही बम इसरेल ने घाजा पर इस्तिमाल किया है और आप इनसे ही ब्रितन यमन पर हमला करने के लिए बेकरार है आप भाइड़ खत्वार करने के लिए हुआ करने के लिए तैया सब्सेटने का लिए लिए करने के लिए एक है